जानता हूं थंबनेल को देख के थोड़ा चौंके होंगे कि Atal Bihari Vajpayee और LK Advani के बीच अध्यक्ष पद को लेके झगड़ा हुआ था। जनाब, बहुत बड़ा झगड़ा हुआ था, ऐसा झगड़ा कि ना राजनीति ने कभी देखा और ना देखेगी। और वाजपेयी और आडवाणी का ये झगड़ा आपको राजनीति की वो सीख दे जाएगा जो राजनीति का ब्रह्म वाक्य है, पत्थर पे खिंची लकीर है। और आडवाणी वाजपेयी के इस झगड़े की कहानी का एंड सुनने के बाद आप भी माथे पे हाथ धर लेंगे कि भैया ऐसे भी होते हैं झगड़े। बस वीडियो एंड तक देखिएगा तभी मजा आएगा। तो चलते हैं सीधा किस्से पे। साल था 1972 और जनसंघ का दफ्तर। Atal Bihari Vajpayee कुर्सी पे बैठे थे और LK Advani मेज के दूसरी तरफ कुर्सी पे बैठे थे। वाजपेयी जी जरा तनाव में लग रहे थे, थोड़ा स्ट्रेस थे, शांति से बैठे हुए थे। आडवाणी ने कहा, क्या हुआ वाजपेयी जी, बड़े तनाव में लग रहे हैं? वाजपेयी ने कहा, हाँ थोड़ा तनाव तो है और ये तनाव दूर तुम कर सकते हो। आडवाणी ने कहा, मैं कर सकता हूं, बताइए बताइए क्या कर दूं? वाजपेयी ने कहा, अध्यक्ष बन जाओ। अध्यक्ष बन जाऊं? मैं कैसे अध्यक्ष बन सकता हूं भाई, आप अध्यक्ष हैं, आपसे सारे नेता संतुष्ट हैं, पूरा संगठन आपके पीछे खड़ा है, आप ही रहिए अध्यक्ष। वाजपेयी ने कहा, 4 साल से अध्यक्ष हूं, अब ऊब चुका हूं। दरअसल फरवरी 1968 से 1972 तक वाजपेयी ही जनसंघ के अध्यक्ष थे। वाजपेयी ने कहा, अब 4 साल से अध्यक्ष हूं, अब ऊब चुका हूं, अब मैं ना रहूंगा अध्यक्ष, चाहे जो हो जाए, कोई और बने अध्यक्ष। आडवाणी ने कहा, बिल्कुल ठीक है, कोई और बन जाए अध्यक्ष, इतने सारे नेता हैं। वाजपेयी ने कहा, तुम ही क्यों नहीं बन जाते अध्यक्ष, तुम्हें क्या समस्या है? आडवाणी ने कहा, मुझे बनना ही नहीं अध्यक्ष। वाजपेयी ने कहा, क्यों? आडवाणी ने कहा, मैं काबिल ही नहीं हूं। वाजपेयी ने कहा, ऐसे कैसे नहीं काबिल हो भाई? आडवाणी ने कहा, मैं बोल तक तो पाता नहीं हूं, एक भाषण देना पाता हूं। वाजपेयी ने कहा, अरे अब तो तुम सदन में बोलने लगे हो, क्या बोल रहे हो? आडवाणी ने कहा, अरे सदन में बोलना अलग बात है, रैली में बोलूं तब तो बात है, कितना अच्छा बोल लेते हैं आप। दरअसल आडवाणी अपनी आत्मकथा में भी लिखते हैं कि वाजपेयी की वक्ता शैली से आडवाणी हमेशा इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स में रहते थे। जीवन भर उन्हें यह कमतरी सालती रही कि वो वाजपेयी के जैसा भाषण न दे पाए। वाजपेयी ने कहा, अरे कोई बात नहीं भाई, मेरे जैसा भाषण ना सही, पंडित जी दीनदयाल जी कौन से अच्छे वक्ता थे, लेकिन कितने अच्छे अध्यक्ष थे, लोग उनकी बात सुनते थे क्योंकि उनकी विचारों में धार होती थी, और धार तो तुम्हारे भी विचारों में है, बन जाओ अध्यक्ष। आडवाणी ने कहा, नहीं मुझे नहीं बनना अध्यक्ष। वाजपेयी गुस्सा गए, अब बताओ मैं क्या करूं, मुझे अध्यक्ष बनना नहीं है, तुम बनना नहीं चाह रहे हो, करूं क्या, कोई और नेता है नहीं। आडवाणी ने 3-4 नेताओं के नाम गिनाए, वाजपेयी ने 10 कमियां गिना दी, ये लो इनके अंदर ये कमी, इनके अंदर ये कमी, ये अध्यक्ष बनने के काबिल लगते हैं तुम्हें, अरे तुम ही बन जाओ अध्यक्ष। अंततोगत्वा आडवाणी और वाजपेयी के बीच का ये झगड़ा शांत हुआ एक प्रस्ताव से। जानते हैं क्या था प्रस्ताव?
राजमाता विजया राजे सिंधिया के पास चलते हैं। अगर विजया राजे जी मान गई अध्यक्ष बनने के लिए तब तो ठीक, और नहीं तो आडवाणी ही बनेंगे अध्यक्ष। तो वाजपेयी और आडवाणी ये तय करके ग्वालियर की तरफ निकले। राजमाता का बड़ा सम्मान करते थे वाजपेयी, उनका पांव छूते थे। जयविलास पैलेस की भव्यता के बीच राजमाता विजया राजे सिंधिया सिंहासनारूढ़ बैठी थी। वाजपेयी और आडवाणी आए, दोनों ने पांव छुए, राजमाता ने दोनों को बिठाया, बोला बताइए क्या सहायता कर सकते हैं आपकी। वाजपेयी ने कहा राजमाता सहायता तो यही थी कि आप अध्यक्ष बन जाइए। राजमाता ने कहा अध्यक्षा बन जाऊं मैं, क्यों? वाजपेयी ने कहा चार साल हो गए अध्यक्ष बने, मैं ऊब चुका हूं। तो राजमाता ने कहा किसी और को बना दो, ये आडवाणी बैठा है इसे बनाओ, बिल्कुल काबिल लड़का है। वाजपेयी ने कहा ले यही बात तो मैं कह रहा था, इससे इतनी लड़ाई कर रहा है मुझसे, इतनी लड़ाई कर रहा है मुझसे, बन ही नहीं रहा अध्यक्ष, आप ही समझाइए। राजमाता ने कहा क्यों आडवाणी? आडवाणी ने कहा मुझे बनना ही नहीं अध्यक्ष, मैं बनूंगा ही नहीं अध्यक्ष, इतने और नेता काबिल हैं, अरे आप बन जाइए राजमाता, हम आपके नेतृत्व में चलने के लिए तैयार हैं। वाजपेयी और आडवाणी की विनम्र बातों के बाद, मान मुनव्वत के बाद राजमाता ने कहा चलो ठीक है, बन जाती हूं मैं अध्यक्ष, अब से जनसंघ के अध्यक्ष मैं। आडवाणी और वाजपेयी खुश हो गए, खासतौर से आडवाणी बला टली थी। लेकिन तब तक राजमाता ने कहा एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, अभी रुक जाओ जरा। वाजपेयी आडवाणी ने कहा क्यों? राजमाता ने कहा जरा अपने दतिया महाराज से बात कर लेते हैं। दरअसल सिंधिया राजघराना हमेशा दतिया महाराज जो उनके गुरु जी हैं उनकी सलाह के साथ ही अपने सारे काम करता है। तो विजया राजे जी ने कहा कि मैं अभी जाती हूँ, दतिया महाराज से आशीर्वाद लेके आती हूँ, क्योंकि उनकी बिना सलाह बिना आशीर्वाद के मैं कोई काम नहीं करती हूँ। आडवाणी वाजपेयी सोचे चलो ठीक है, दतिया महाराज के पास जाएंगी आ जाएंगी। उस रात आडवाणी और वाजपेयी दोनों ग्वालियर के जयविलास पैलेस में ही रहे। वाजपेयी आडवाणी को लेके निकले ग्वालियर की गलियों में, ठग्गू के लड्डू, बेडर के नमकीन खिलाए विलाए, और सुबह का इंतजार होने लगा। सुबह विजया राजे जी आई तो वाजपेयी आडवाणी ने कहा तो राजमाता कब करना है आपका अध्यक्ष पद से शिलान्यास, माने उनका समारोह? तो विजया राजे जी ने कहा अब कोई समारोह करने की जरूरत नहीं है। आडवाणी ने कहा क्यों? क्योंकि डर आडवाणी को ही था ज्यादा। विजया राजे ने कहा गुरुजी ने मना कर दिया है, अध्यक्ष मैं नहीं बनूंगी अब। आडवाणी ने कहा ऐसे कैसे अध्यक्ष नहीं बनेंगी आप, आपने हाँ कर दी थी। तो राजमाता ने कहा हाँ तो हाँ की थी, लेकिन मैंने कहा था कि गुरुजी की सलाह के बाद ही कुछ होगा। आडवाणी ने कहा अरे राजमाता अध्यक्ष बन जाइए, आपके अध्यक्ष बनने से बहुत अच्छा हो जाएगा, संगठन के लोग खुश हो जाएंगे। इधर वाजपेयी खड़े खड़े मुस्कुरा रहे थे।
क्योंकि वाजपेयी समझ चुके थे कि राजमाता गुरुजी के कहने के बाद अध्यक्ष नहीं ही बनेंगी, लेकिन आडवाणी अपने दिल की साथ पूरी कर रहे थे। राजमाता ने कहा नहीं नहीं, मैं बनूंगी ही नहीं अध्यक्ष, तुम बन जाओ अध्यक्ष, तुम्हें समस्या क्या है? मेरे लिए तो समस्या है कि मुझे गुरुजी ने मना किया है, तुम्हें क्या समस्या है, तुम बनो अध्यक्ष। आडवाणी ने कहा नहीं, मुझे बनना ही नहीं अध्यक्ष। अब फिर शुरू हो गई तू तू मैं मैं, फिर शुरू हो गई लड़ाई, और ये लड़ाई फिर से एक नए प्रस्ताव पे जाके टिकी, जो अंतिम प्रस्ताव के तौर पे माना गया कि भाई महावीर जी के पास चलते हैं। भाई महावीर तत्कालीन जनसंघ के उपाध्यक्ष थे और आगे चल के कई राज्यों के राज्यपाल रहे, भाई परमानंद के करीबी थे। तो चलते हैं भाई महावीर जी के यहाँ, और अगर वो अध्यक्ष पद के लिए मान जाते हैं तो भी आडवाणी अध्यक्ष नहीं बनेंगे। आडवाणी ने राहत की सांस ली, चलो कोई बात नहीं, भाई महावीर जी ही अध्यक्ष बन जाएं, कम से कम मैं तो नहीं बनूंगा। आडवाणी और वाजपेयी पहुंचे भाई महावीर जी के यहाँ। भाई महावीर जी बैठे थे, जैसा नाम वैसी ही कदकाठी, महावीर की कदकाठी, लंबी चौड़ी स्थूल काय, बैठे हुए थे आराम से। वाजपेयी आडवाणी पहुंचे, प्रणाम हुआ। प्रणाम होने के बाद वाजपेयी जी ने कहा कि आप अध्यक्ष बन जाइए। महावीर जी ने कहा क्यों, आप हैं तो अध्यक्ष। वाजपेयी ने फिर वही बात दोहराई, ऊब चुका हूं अध्यक्षी से भाई, कोई और बन जाए अध्यक्ष, चार साल से अध्यक्ष हूं। वैसे ये भी बड़ी दुर्लभ बात है, लोग चालीस साल से अध्यक्ष रहने को तैयार हैं, वाजपेयी चार साल में ही ऊब गए थे। अपनी अपनी रुचि है। भाई महावीर ने कहा कि ठीक है, अध्यक्ष बन जाता हूं मैं। आडवाणी वाजपेयी को यकीन नहीं हुआ, दोनों अपनी आंख ऐसे ऐसे किए हैं, इतनी जल्दी मान गए अध्यक्ष बनने के लिए। भाई महावीर ने कहा हाँ ठीक है, कोई बात नहीं, उपाध्यक्ष हूं या अध्यक्ष बन जाता हूं, कोई समस्या ही नहीं है। आडवाणी खुश हो गए, भाई महावीर जी ने मेरी मुसीबत टाल दी। तब तक भाई महावीर जी ने कहा लेकिन रुक जाओ जरा, अपनी पत्नी से राय ले लेता हूं, बिना पत्नी की सलाह के मैं कुछ करता नहीं हूं। वाजपेयी जी आडवाणी की तरफ मुस्कुराते हुए देख रहे थे, लो बेटा, पतियों का यही हाल होता है, इसीलिए नहीं कि मैंने शादी, दरअसल तब तक आडवाणी की भी शादी हो चुकी थी। भाई महावीर जी अंदर गए, आधे घंटे बाद लौट के आए। आडवाणी और वाजपेयी तब तक खुश थे कि चलो मान तो गए ही, और अध्यक्षी के पद के लिए कौन मना करता है, उनकी पत्नी भी हाँ ही कह देंगी। तो आडवाणी ने कहा क्या कहा भाभी जी ने? भाई महेश्वर ने कहा कि अब क्या बताएं, पत्नी जी ने कहा है कि अगर अध्यक्ष बन गए तो ग्रह नक्षत्र खराब हो जाएंगे, कुछ ऐसा दोष लग जाएगा कि सब खराब हो जाएगा, तो पत्नी जी की सलाह है कि अध्यक्ष ना बनूं। आडवाणी ने कहा अरे पत्नी की सलाह कभी-कभी नहीं भी मानी जाती है, कोई बात नहीं, बन जाइए अध्यक्ष। महावीर ने कहा नहीं नहीं, पत्नी की सलाह मैं जरूर मानता हूं, अध्यक्ष तो मैं नहीं ही बनूंगा अब। आडवाणी मत्था पकड़ लिए, ले भैया, जिस मुसीबत से बचने के लिए यहां आए थे वो मुसीबत हो ही गई। फिर वाजपेयी आडवाणी को लेके निकले बाहर, बोले अब बताओ आडवाणी किसके पास चलना है, अब कोई नेता तो और था नहीं। तो आडवाणी को अंततोगत्वा कानपुर अधिवेशन में जनसंघ का अध्यक्ष बना ही दिया गया।
ये कहानी जानते हैं क्या सीख देती है? राजनीति में सिर्फ पद और प्रतिष्ठा को सपना मान के जो भी राजनीति करता है, जो भी आता है, उसे राजनीति कुछ नहीं देती है, शून्य मिलता है उसे। लेकिन जो राजनीति करने के लिए राजनीति करता है उसके लिए राजनीति कामधेनु की तरह है, सब कुछ देती है, जो मांगोगे वो मिलेगा, पद, प्रतिष्ठा, ऐश्वर्य, सम्मान, संपत्ति। आडवाणी चाहते नहीं थे अध्यक्ष पद, लेकिन उनकी राजनीति की ताकत थी कि उन्हें अध्यक्ष पद मिला। बहुत सारे लोग आडवाणी की राजनीतिक असफलताओं की गिनतियां करते रहते हैं, वो अलग मसला है, लेकिन आडवाणी ने नैतिकता का साथ दिया, हमेशा दल को प्राथमिकता दी, इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता, चाहे वो यहाँ की घटना हो या उन्नीस सौ पंचानवे का बंबई अधिवेशन, जब सिर्फ अपने दल के हित को साधने के लिए अपने दल के खिलाफ जाकर आडवाणी ने प्रधानमंत्री पद के लिए वाजपेयी को उम्मीदवार बनाया था। कौन सा ऐसा नेता होता है जिसके पीछे पूरा दल हो, पूरा संगठन हो कि वो ही प्रधानमंत्री बने और वो कहे नहीं मैं नहीं प्रधानमंत्री बनूंगा, ये नेता प्रधानमंत्री बनेगा। कितने नेताओं में ऐसा साहस है? और रही बात नेता की असफलताओं और सफलताओं की, तो किसी नेता की सफलता सबसे ज्यादा आंकी जाती है उसके भाषणों से, उसकी जनता में लोकप्रियता से। जब कोई नेता मंच पे खड़ा होकर एक नारा दे और वो नारा लाखों जनता की जुबान बन जाए तो होती है नेता की सफलता। और आडवाणी ने राजनीति का वो दौर देखा है जब आडवाणी के मुंह से निकला एक नारा करोड़ों लोगों के दिलों की धड़कन बन गया था। नब्बे के दशक से राजनीति को उलट पलट के रखा था आडवाणी ने। तो एक नेता की सफलता आंकिएगा तो इन मानकों से। उम्मीद करता हूं राजनीति की ये सीख भी अच्छी लगी होगी, वीडियो भी अच्छा लगा होगा, किस्सा भी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करिए।